तीन सफ़ेद चीज़ दोस्तों खाना बंद कर दीजिए, आपकी 80 परसेंट बीमारियाँ खत्म हो जाएँगी। तीन सफ़ेद कलर की चीज़ें, ये आपको हर तरीके से मार्केट छोड़ेंगी एक ना एक दिन, ध्यान रखना। औरत हो, पुरुष हो, बच्चा हो, बूढ़े हो, सभी को वीडियो देखनी चाहिए। इस तीन सफ़ेद चीज़ त्याग देना और या फिर कम कर देना खाना, कुल मिला के बात ही है। अब ये तीन सफ़ेद चीज़ हमारे शरीर में सर से लेके पाँव तक की जितनी भी बीमारियाँ होती है ना, सभी का कारण होती है। सबसे पहली चीज़ होती है मैदा। इसका कलर सफ़ेद होता है। अब आप कहेंगे, सर, आटा भी तो सफ़ेद होता है, लेकिन आप मैदा की क्यों बोल रहे हैं? देखिए, मैदा गेहूँ के उस भाग से बनाई जाती है जिस भाग में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा होती है। एक हद तक कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी के लिए चाहिए, लेकिन उससे ज़्यादा अगर हम कार्बोहाइड्रेट लेने लग जाएँ तो वो नुकसान करता है। ऊपर से मैदा को फ्लफी बनाने के लिए इसमें केमिकल का यूज़ किया जाता है। इसको सफ़ेद बनाने के लिए इसको, इसमें केमिकल का यूज़ किया जाता है। मतलब कुल मिला के इसको रिफाइन किया जाता है। जहाँ रिफाइन शब्द आ गया ना, वो चीज़ हमारी बॉडी के लिए सबसे घातक होती है। जैसे रिफाइंड तेल होता है, उसी प्रकार ये रिफाइन करके ही मैदा बनाई जाती है। आटा जो होता है, आप गेहूँ ले जाते हैं और सीधा चक्की से पिसवा के ले लाते हैं। मैदा जो होती है वो गेहूँ के बीच वाले हिस्से से बनाई जाती है, जिसको एंडोस्पर्म बोलते हैं। इसमें हाई मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होता है, स्टार्ची कार्बोहाइड्रेट, ग्लूटेन होता है जो पेट में चिपकता है। समझ रहे हैं? जैसे आलू से स्टार्च बनाया जाता है ना, स्टार्च, ऐसे ही इस बीच वाले हिस्से से स्टार्च बनता है। और हमको स्टार्च डायरेक्ट खाते हैं, अगर हम स्टार्च डायरेक्ट खाते हैं तो हमारी बॉडी के लिए नुकसानदायक होता है। क्योंकि आजकल गेहूँ लोग जब भी पिसवा के लाते हैं तो उसको छान लेते हैं और उसका जो छिलका होता है ऊपर का चौकर जो होता है उसको फेंक देते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा मतलब प्रोटीन, विटामिन, फाइबर होता है, ध्यान रखिए। और बीच वाले हिस्से को वो खाते हैं, सफ़ेद कलर का जो कभी गेहूँ को फोड़ के देखना, बीच में सफ़ेद कलर का चीज़ निकलता है, उसी से मैदा बनाई जाती है रिफाइन करके। तो इसलिए मैदा नुकसानदायक है। आटा आप चौकर वाला खा रहे हैं, वो आपके लिए सबसे ज़्यादा यूज़ यूजफुल होता है, ध्यान रखिए। अब सफ़ेद चीज़ों में पहली गिनती मैंने मैदा की की है, इससे हमेशा कब्ज की शिकायत रहती है, पेट में चिपकती है। इसी को फिर आप तेल में तरह तरह के फूड्स बनाते हैं, डिश बनाते हैं, वो तेल जो जिसमें बना रहे हैं वो भी रिफाइंड ऑयल है, और उसी में फिर आप ये रिफाइन की हुई मैदा को भी इस्तेमाल करते हैं। हमेशा पेट के रोगी बने रहोगे, आपका ब्लड प्रेशर हमेशा बना रहेगा, आपको डायबिटीज़ हमेशा बनी रहेगी, सर दर्द आपको बना रहेगा, हड्डियाँ कमज़ोर रहेंगी, पाचन आपका बिगड़ा रहेगा। इसीलिए बोलता हूँ कि इस सफ़ेद चीज़ को जितना हो सके कम से कम खाइए।
दूसरी नंबर की चीज़ होती है चीनी। देखिए, जो चीनी होती है ना, वो सबसे ज़्यादा घातक होती है। जैसे इस लिस्ट में दूसरा नंबर इसीलिए लिया है मैंने, और कलर भी इसका सफ़ेद होता है। चीनी की अपेक्षा आप गुड़ खा लीजिए, आप मिश्री खा लीजिए, क्योंकि वो रिफाइन करके नहीं बनाई जाती है। गुड़ सीधा गन्ने के रस से बनाया जाता है, और उसी प्रकार मिश्री जो आती है, जो धागे वाली मिश्री आती है, वो भी अनरिफाइंड होती है, रिफाइंड नहीं होती है। चीनी को क्रिस्टल रूप दिया जाता है छोटे छोटे क्रिस्टल बनाए जाते हैं तो इसको कई तरह के केमिकल से गुजरना पड़ता है, तब इसको ये रूप मिलता है। और फिर इसमें सबसे ज़्यादा आपको खतरा है कि आपके शरीर की शुगर बढ़ती है, मोटापा बढ़ता है, और अधिकांशतः जितना भी मीठ, जो मीठे पदार्थ हैं वो चीनी से बनाए जा रहे हैं आजकल। और प्राचीन टाइम में, पुराने समय में गुड़ का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता था, लोग स्वस्थ रहते थे। अब गुड़ भी मिलावटी वाले आ रहे हैं, उसमें भी कई तरह के केमिकल मिलाए जा रहे हैं, तो आप वो चुनिंदा गुड़ लीजिए जिस, जिसमें आपको विश्वास है, ठीक है। लेकिन चीनी का प्रयोग कम से कम कीजिए, चीनी आपको बीमार करके छोड़ेगी एक ना एक दिन, ध्यान रखना। तीसरे नंबर की चीज मैं आपको बताऊँ होता है नमक, सफेद नमक। इसका कलर भी सफेद होता है, इसको भी जो सफेद कलर मिलता है रिफाइन करके इसको सफेद किया जाता है। और दूसरा, ये समुद्र के पानी से, खारे पानी से बनाया जाता है। जो काला नमक होता है वो चट्टान से निकल के आता है, जो सेंधा नमक होता है वो चट्टान से निकल के आता है, लेकिन ये नमक पानी से बनाया जाता है। और पानी से ये बिल्कुल ऐसा होता है, बहुत ही ज्यादा खारा पानी होता है, उससे निकाला जाता है, और इसमें फिर कई तरह के केमिकल इसमें मिलाए जाते हैं, तब इसको ये सफेद कलर मिलता है। इसीलिए हर व्यक्ति को पांच ग्राम से ज्यादा एक दिन में सफेद नमक नहीं खाना चाहिए। खाना इसीलिए जरूरी है सफेद नमक भी, क्योंकि हमारे, हमको आयोडीन मिलता है, ठीक है, जो थायराइड ग्लैंड्स के लिए काफी ज्यादा लाभदायक होता है, थायराइड ग्रंथि के लिए, इसीलिए आयोडीन बताया जाता है। तो पांच ग्राम से ज्यादा जाएंगे तो इससे फिर बीपी की समस्या आपको बनेगी, क्योंकि शरीर में सोडियम की मात्रा बढ़ जाएगी, इलेक्ट्रोलाइट्स बॉडी के बिगड़ जाएंगे, जिससे कि फिर आपको हमेशा बीपी हाई होने की समस्या बनी रहेगी, आपके शरीर में सोडियम बढ़ जाएगा। फिर धीरे धीरे इससे आपकी स्किन में वाटर रिटेंशन होने लगेगा, जगह जगह सूजन आने लगेगी, हाथ पैर सूजने लग जाएंगे। इससे यह समस्या होती है ज्यादा नमक खाने वालों की। तो ये तीसरे नंबर की चीज मैंने इसीलिए रखी है। कोशिश कीजिएगा कि पांच ग्राम से ऊपर मत जाइएगा, एक दिन में एक व्यक्ति को पांच ग्राम चाहिए। अन्यथा जो भी नमक आप इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके अलावा जो काला नमक इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर नंबर वन में जो नमक बताऊंगा वो सेंधा नमक होता है, ज्यादातर आप उसी को इस्तेमाल कीजिए जितना हो सके, लेकिन पांच ग्राम एक दिन में इस सफेद नमक को भी खाइए, ठीक है, इससे ज्यादा मत जाइए। कई लोग तो स्वाद बढ़ाने के चक्कर में डालते रहते हैं ऊपर से, वो बहुत नुकसानदायक होता है। आपको दिल की बीमारियाँ होने का खतरा बन, बना रहेगा हमेशा, ध्यान रखिए। तो कहने का मतलब ये तीन सफ़ेद चीज़ अगर आप जितना हो सके कम से कम इस्तेमाल करेंगे, उतना आप बीमारियों से दूर रहेंगे। मेरा आपसे यही गुजारिश है कि आप अपने खाने का नियम बदलें थोड़ा सा, खाने में वो चीज़ें इंक्लूड करें। मैं सारी ऑप्शन आपके सामने रख रहा हूँ, आप कोई सा भी इनमें से चुन सकते हैं। आप नमक का भी कई ऑप्शन आपके पास है, आप मैदा के अलावा भी आपके पास कई ऑप्शन है। आटा, कई तरह के अनाज आते हैं, मिलेट्स आते हैं, उनका यूज़ कीजिए। अगर गेहूँ खा रहे हैं तो चोकर वाला खाइए, अन्यथा जौ, ज्वार, मक्का, रागी, इनका आटा खाइए, कूटू का आटा खाइए। समझ रहे हैं? ऑयली चीजों से बचिए। तो कहने का मतलब यह है, आप अगर इन चीजों से दूर रहेंगे तो आप मुझे हमेशा याद करोगे कि सर वाकई में ज़िंदगी सुधार दिया आपने हमारी। वीडियो को आगे शेयर करना मत भूलना दोस्तों, बहुत लोगों के काम आ सकती है। धन्यवाद।